राहूल गांधी के लोगसभा सदस्यता रद कर दी गई है। राहूल गांधी के सदस्यता रद होने पर कई नेता उनके समर्थन में खड़े दिख रहे हैं। साथ लेकर के पहले तो जूटे मुगद में लगवाए और कई ऐसे मौके आयें जहां पर प्रसासन ने और साशन ने मिलकर के समाजवादी पार्डी के कई सदस्यों की सदस्यता ली है। आप याद कीजिए मौमद आज़ाखा साब उनकी सदस्यता गई उनके बेटे अबदुल्ला उनकी सदस्यता गई इसी तरह समाजवादी पार्डी के जो सिटिंग एमेलेज हैं। उन पर केस लगाना इर्फान सौलंकी कानपूर और एक अधिकारी बुलाये गया बहार से लाये गया दूसरे प्रदेश के केडर के अधिकारी को बुला करके और ये निर्देश ये सासन ने और सरकार ने कि आपको इसकी सदस्ता लेनी हैं। अभी दो दिन पहली अगर आपको याद हो विधाय किर्फान ने खुद कहा कि ये मेरी सदस्ता लेना चाहते हैं। के स्टेट्मेंट्स हैं अगर उन पर सची कारवाई हो जाए तो बहुत सारे भारती जंता पार्टी के सदस्ता चली जाएगी। ये जानबूश करके जो असली मुद्दे हैं महंगाई, बिरोजगारी और इनके ही मित रुद्योगपती जिनोंने पैसा भारत का डुबाया है। उन पर ये बहस नहीं करना चाहते हैं, उनसे ध्यान अटाना के लिए ये कॉंग्रेस पार्टी के नेता के साथ हुआ है, समाजवादियों के साथ पहले हो चुका है। अखिले इश्यादों के अलावा कॉंग्रेस समेथ तमाम दलों के नेताओं ने भी राहुल गांधी के सांसदी रध होने पर प्रतिक्रिया दी है। इसना के देश के इतिहास में नहीं हुआ है कि डेफिमेशन केस में दो साल की सजा सुना दी जाए। तो पहले जिस तरीके से सजा सुनाएगे। उस पे स्टे नहीं लाया गया। अप्रोच करने का समयथ है। उससे पहले ही आपने डिस्क्वालिफिकेशन कर दिया। कि आवाज बंद करने का काम करें। बेहद ही शर्मनाक है और दुखत दिन है प्रजातंत्र के लिए आज। जिस तिव्रता से ये नियर में लिया गया। जिसके पीछे आधार हिंग तक्थे और तर्क रगए। कि विपक्ष के दलों को आप ये सोच ले नायके लड़ाई का तरीका क्या होना चाहिए। मिल करके लोगों के साथ मिल करके कि इस ताना साही मनोवृति को जमिन दोज करना होगा अन्यत्वा हिंदुस्तान का जो पचतर में वर्ष आजादी में जो नुकसान हो रहा है ना उसकी भरपाई कता ही संभब नहीं होगी। यह सिर्फ राहूल गांदी का की लोग सभा सदस्ता रद नहीं हुए। लोग तंक्र मृद घोशित हुआ है आज, अफीसियल डेकलरेशन अप देट अप डिमाकर्स। आजबाई की कि कली फैसला आगए। और उस फैसले में जो तक्नीकी तुटिया है वो तो छोड़ दीजिए। वो तो हम जाएंगे कोट के अंदर उसके खिलाफ। लेकिन जिस प्रकार से कल ही उन्होंने सहज़स्ता वरखास नहीं कि मुझे आश्यर हो रहा था कि यह समझ कहां थे आगी इनको क्यों क्यों यह एक मैं मुझे लगा साइथ अपील में देखना चाहते हैं लेकिन हाच पा मैं इतनी इतना बला दिल कहां से और उन्होंने ततक करने की कोषिषों की गई थी और देश ने कहा देश की जनता की पास जाएंगे देश की जंटा के बाद भी जाएंगे, गाउँ गाउँ जाएंगे, अभी ऐसा नहीं है कि इंद्रिय कांधी के सब सिपाई मर नहीं गए, और हम इस हम्ले के खिलाफ जवर्ज़ प्रथिवाद देगे, और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ देश के प्रथिवक्ष को, लोक्तंत बचाने के लडाई है, साहेद कल सहीद भगत सिंग, राजगुरु और बटकुष्वर दत जी के बलिदान का दिवस था, वो बलिदान का दिवस ने राहुल गांधी जी के राजनितिक बलिदान मांगा सदस्ता के रूप में और ये देश के लिए एक टर्निंग जीतेगा, कॉंग्रेस जीतेगी, देश का प्रतिवक्सी जीतेगा. समाजवादी लिडर हैं, उनके पीछे ये पड़ी होई है, लेकिन अभी तो मामला हम देखें कि क्या है, और ये लेकिन समाजवादी पक्षी पर कारवाई हो रही है, लागाता है, तो कैसे देखेंगे, अब देखिए हम लोग देख रहे हैं, और नियाले पर हम लोगों को मैं अब जिस तरीके से है भारति जनता पाठी जिस तरीके से अपना दुखडा रो रहा था, ये नहीं हुआ वह Nuह हुआ, जब वह अभी है तो वह कून सा काम कर रहा हैं, तो पूरी भिहार की जनता और पूरी देश्च की जनता पूरे पर देख रही हैं, इस तरीके से कई एक लोगों के उपर यह भारती जन्ता पार्टी के ही पूरे इस आरोप पर सब चीज हो रहा है हम इतना ही करना चाहेंगे अप लोगों पर भी आरोप लगाया है यह कहिए ना भाजपा कब नहीं आरोप लगाया है लेकिन भाजपा को अब समझ में आ चुका है जो इस तर चैनल के मादेम से आज हम भाविशुमाणी भी कर देते हैं कि दिल्ली का जो जिस गद्दी पर नरेंदर मोदी जी बैठे है वह हिल कर रहेगा मेरा भाविशुमाणी आप लोगों याद रखिए जैसे कि उम्मीद थी नरेंद मोदी जी से अमिर्शा जी से और संपून भा उन्होंने जितनी बाते हिंडनबर्ग रिपोर्ट और मोदी अडानी जी के संबंदों के बारे में कही थी पूरे संसद की कारवाई से उन्हें अटा दिया गया किस बात का डर है मोदी जी क्यों डरते है मोदी जी की जबान से आज तक इस विशे पर एक शब्द नहीं नहीं कि संसद में चर्चा नहीं करने दे रहे हैं चर्चा नहीं होने दे रहे हैं आखिर कब तक रोकियेगा आप संसद में नहीं बोलने देंगे न मत बोलने दीजे जनता से बीफ में जाने से रोकेंगे, वहां भी हम पर केस लगाएंगे, वहां पर भी हम पर जूटे प्रक्न बनाएंगे, बनाईए, कॉंग्रेस का एक एक कारे करता, घर घर जाएगा, और अपनी बात जड़ता से जनता तक पहुचाएंगे. जनते हैं राउल गांदी की सदर से ता समाथ आप करी नहीं सकते, लोग सबाद देख्स को यह पावर ने पर जिए अधिकार शेतर में नहीं आता है, फिर भी उन्होंने सदर से रद कर दी तो यह गैर कानून निकरता है, लोग सबाद देख्स ने किया जागा, जितना राउल गांदी पर जुम होगा, उतना बीजेपी का सफाया हонने कि तैयार होगे, पुरा देश का आशिरा, मा, भें, बेटी का आशिरा, राईल गांदी के साथ Meaza Черis, पिच्छे नहीं आटेगी, राईल गांदी बताते हैं कि राहूल गांधी की सदस्यता क्यों गई लोग प्रतिनिदी अधिनियम 1991 की धारा आठ के मुताबिक अगर किसी नेता को दो साल या इससे जादा की सजा सुनाई जाती है तो उसे सजा होने के दिन से उसकी अवधी पूरे होने के बाद आगे 6 वर्षों तक चुना पूरे सालत ने राहूल गांधी को फैसले के खिलाव सांचिन्जन्स कोर्ट में याचिका दाियर करने के लिए एक महिन्य का समय दिया है इसलिए नियम की अनुछार राहूल's की सदस्यता चली गई हाला कि बहुत कम उमीद है कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से राहुल गांधी को इस मामले पर राहत मिले ऐसा इसलिए क्योंकि राहुल पर दोश साबित हो चुका है कानून के कुछ जानकार ये भी कहते हैं कि कोर्ट कुछ समय के लिए लोकसबाद्यक्ष के फैसले पर स्टेल लगा सकती है राहुल गांधी के पास दुसरा विकल पिये है कि वो एक महिन्ने के अंदर कोर्ट के फैसले के खिलाब सैंशन्स कोर्ट में याचिका दायर करें इसके बाद कोर्ट के फैसले पर राहुल गांधी का भवश्यत होगा मुद्दे के बाद ये है कि राहुल गांधी सैंशन्स कोर्ट जाते हैं और वहां उन्हें रहात मिलती है तो वो जेल जाने से बच सकते हैं अगर सैंशन्स कोर्ट से रहात नहीं मिली तो राहूल गांधी को जेल जाना पड़ सकता है